नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। हमारे चैप्टर का नाम है लोकतांत्रिक व्यवस्था का संकट, यानी कि जो हमारी डेमोक्रेसी है उसके सामने भारत में प्रॉब्लम कब आई थी, यानी कि सरकार जो है वो ज़्यादा कंट्रोल से बाहर कब हो गई थी। यानी कि इस चैप्टर के नाम को हमें ढंग से समझना होगा ताकि हम सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से समझ पाएँ। चैप्टर का नाम है लोकतांत्रिक व्यवस्था का संकट, यानी कि वो सिचुएशन कब आई जब सरकार ने सारी की सारी पावर को अपने हाथ में ले लिया था, यानी कि पूरे देश में आपातकाल लगा दिया था। तो आज हम इस चैप्टर को बिल्कुल अच्छे से कवर करने वाले हैं, सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से समझेंगे, एक एक चीज़ को हम कवर करेंगे और मैं आपका पूरा पॉलिटिकल का सिलेबस कवर करवाने वाला हूँ। और इसमें जो भी चीज़ें होंगी आपकी, चाहे वो मैप हो, चाहे पैसेज हो, चाहे आपके एमसीक्यू वाले क्वेश्चन हो, चाहे आपके कार्टून हो, कुछ भी आपका मैं नहीं छोड़ूंगा। बिल्कुल मेरी गारंटी है आपको इस बार टॉप करवाने की। मैं चाहता हूं कि इस बार आप बिल्कुल टॉप करें अपने एग्ज़ाम्स में। तो अब हम पढ़ेंगे अपना चैप्टर, और चैप्टर की शुरुआत होती है 1971 से, 1971। 1971 के चुनाव हमने पिछले चैप्टर में पढ़े थे। वहाँ से हमें ये पता चला कि 1971 के समय जो भारत में सरकार है वो है इंदिरा गांधी की सरकार और कांग्रेस पार्टी राज कर रही है। तो 1971 के चुनाव में इंदिरा गांधी जब जीती तो जीतने के साथ साथ उनको कुछ प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करना पड़ा। तो हम यही जानेंगे इस चैप्टर में कि जो इतनी लोकप्रिय नेता थी, जो कि 1966 से लेकर 1971 तक लोगों के दिलों पर राज करती थी, गरीबों का उन्होंने इतना भला किया था, फिर भी ऐसा क्या हुआ कि 71 में जीतने के बाद भी 1975 आते आते उनको अपनी सीट भी छोड़नी पड़ी और देश में इमरजेंसी भी लागू करनी पड़ी। तो आइए बिल्कुल शुरू से देखते हैं कि 71 के बाद ऐसा क्या हुआ। 1971 जब इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी, प्रधानमंत्री बनने के कुछ ही टाइम बाद उन्हें एक युद्ध को झेलना पड़ा। भारत की लड़ाई हुई पाकिस्तान से। अगेन ये पाकिस्तान बार बार लड़ाई करता है हमसे। हमने पहले पढ़ा था पैंसठ में लड़ाई करी, जब हम आज़ाद हुए तब भी लड़ाई करी, और अब 1971 में आ गया लड़ने। अब 1971 वाली जो लड़ाई है वो हमारी डायरेक्ट लड़ाई नहीं थी पाकिस्तान से, वो हमारी लड़ाई हुई बांग्लादेश की वजह से। पहले पाकिस्तान दो पाकिस्तान हुआ करते थे, एक पश्चिमी पाकिस्तान, एक पूर्वी पाकिस्तान। ये हमने जो पाकिस्तान वाला चैप्टर पढ़ा था उसमें डीप में पढ़ा था, आप यहाँ पे सिर्फ ओवरव्यू देखें इसका। जो पाकिस्तान है उसके दो हिस्से थे, एक था पश्चिमी पाकिस्तान और एक था पूर्वी पाकिस्तान। पश्चिमी पाकिस्तान जो है वो अत्याचार कर रहा था पूर्वी पाकिस्तान पर, इसीलिए 1971 में इंडियन गवर्नमेंट ने जो वहाँ पे आंदोलन चल रहा था पूर्वी पाकिस्तान में, उन लोगों की हेल्प की और हेल्प करने के बाद पाकिस्तान जो है उसने हम पर हमला किया था और इस वजह से हमारी इंडियन आर्मी को लड़ना पड़ा था पाकिस्तान से। तो उस लड़ाई में हम जीते हैं। आज तक हमारी जितनी भी लड़ाई हो ना पाकिस्तान से, हम हर एक लड़ाई में जीते हैं, आज तक कभी हारे ही नहीं पाकिस्तान से हम।
तो 1971 वाली लड़ाई में इंदिरा गांधी ने बहुत अच्छे तरीके से शासन को चलाया। उनके जो विपक्षी नेता थे, अपोजिशन की जो पार्टी थी, उन्होंने भी बहुत तारीफ़ की थी इंदिरा गांधी की कि इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से युद्ध संभाला है और देश को बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने युद्ध के समय पे कंट्रोल किया, अच्छे से अपना शासन चलाया। तो 1971 के चुनाव में इंदिरा गांधी जो है उनकी सरकार बनी। सरकार बनने के बाद उन्हें एक युद्ध करना पड़ा पाकिस्तान से और युद्ध के बाद जो है उनके सामने प्रॉब्लम शुरू होने लगी। भारत ने इस युद्ध को जीता था, ठीक है, और वो जो पूर्वी पाकिस्तान था वो आज़ाद भी हुआ और एक नया देश बना जिसका नाम है बांग्लादेश। ये पूरी बांग्लादेश वाली स्टोरी हमने दूसरे चैप्टर्स में पढ़ी है, दूसरे वाली जो बुक है उसमें। तो यहाँ पे हम इसीलिए इस टॉपिक को ज़्यादा नहीं पढ़ रहे हैं, सिर्फ इतना पता होना चाहिए हमें कि दो पाकिस्तान थे, पश्चिमी और पूर्वी, और पूर्वी पाकिस्तान की वजह से हमें 1971 में लड़ाई लड़नी पड़ी पाकिस्तान से, और उस लड़ाई में हमारी जीत हुई। जीत होने के साथ ही एक नया देश बनकर सामने आया, जो पूर्वी पाकिस्तान था वो बन गया बांग्लादेश, ठीक है। तो बांग्लादेशियों की वजह से हमारी लड़ाई हुई थी 1971 में। तो लड़ाई तो हमने जीती, पर जीतने के बाद भी जो है वो जो जीतता है उसको भी उसका पैसा लगता है, उसकी सेना लगती है, सब कुछ लगता है। तो क्या होता है, देश में प्रॉब्लम शुरू हो जाती हैं। तो 1971 के चुनाव के बाद ऐसी ही कुछ प्रॉब्लम्स हमारे सामने आई। तो इंदिरा गांधी की जो सरकार है उनके सामने प्रॉब्लम आई महँगाई की सबसे बड़ी प्रॉब्लम। 1971 की लड़ाई के तुरंत बाद क्या हुआ, महँगाई देश में बढ़ने लगी। उसके बाद बेरोज़गारी बढ़ी, लोगों के पास रोज़गार नहीं थे। अब मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो अमेरिका है वो उस टाइम पे पाकिस्तान के सपोर्ट में था। जैसे ही हमारी पाकिस्तान से लड़ाई हुई, हमें अमेरिका से जो हेल्प मिलती थी वो बंद हो गई, क्योंकि पाकिस्तान और अमेरिका उस टाइम पे दोस्त हुआ करते थे। तो अमेरिका ने क्या किया, हमारे जो गेहूँ आते थे वहाँ से उसको रोक दिया। तो हमारे देश में खाद्यान्न आना बंद हो गए, यानी कि गेहूँ वगैरह आने बंद हो गए, जिसकी वजह से हमें खाद्यान्न संकट देखना पड़ा। पर इंदिरा गांधी ने बहुत अच्छे तरीके से मैनेजमेंट किया था। इस टाइम पे हरित क्रांति भी चल रही थी देश में, तो भारत ने इंडिपेंडेंट रूप से बहुत ज़्यादा खाद्यान्न उत्पादन किया था, ठीक है। इस मैटर को हमने अच्छे से सुलझा लिया था, पर फिर भी देश में खाद्यान्न की थोड़ी कमी तो थी ही, साथ-साथ महंगाई बढ़ रही थी, ठीक है। और उसके अलावा 1972 में और 1973 में दिक्कत ये हुई कि मानसून नहीं आया। अब मानसून नहीं आएगा तो फसल नहीं होगी, तो बहत्तर तिहत्तर में भारत में फसल नहीं हुई। अब फसल ना होने की वजह से बड़ी प्रॉब्लम हुई हमारे सामने, और जो मैंने अभी आपको बताया था खाद्यान्न संकट, वो हमारे सामने आया। अब सरकार के ऊपर तो बर्डन बढ़ता जा रहा है, जो है महंगाई बढ़ रही है, तेल जो है वो महंगा होता जा रहा है, तेल की कीमतें बढ़ गई, पेट्रोल डीजल सब महंगा हो गया।
उसके अलावा देश में बेरोज़गारी बढ़ गई, सारे युवा जो हैं वो परेशान हैं, सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाने लगे हैं कि रोज़गार दो हमें, ये चीज़ें चाहिए, वो चीज़ें चाहिए, ठीक है। अब सरकार इन चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर पा रही थी, सरकार का खर्चा बढ़ता जा रहा था और आमदनी सरकार के पास बिल्कुल भी नहीं थी। तो इसीलिए सरकार ने क्या किया, लोगों के बोनस, जो भी लोग सरकारी नौकरी थे उनकी थोड़ी-थोड़ी तनख्वाह में और बोनस में कटौती करनी शुरू कर दी, क्योंकि सरकार जो है वो अच्छे से मैनेजमेंट नहीं कर पा रही थी, पैसे की कमी सरकार को थी। तो इंदिरा गांधी की सरकार ने क्या किया, लोगों की जो बोनस हैं, भत्ते हैं, उनको कम करना शुरू कर दिया। अब इस चीज़ से आप खुद बताओ, लोग नाराज़ होंगे या नहीं होंगे। इंदिरा गांधी जो 1971 में इतनी लोकप्रिय नेता थी, इतनी फेमस नेता थी, वो धीरे-धीरे क्या होने लगा, लोग उनके खिलाफ होने लगे। तो 1971 के बाद 1974 तक आते आते जो देश में महंगाई है वो 30% तक बढ़ गई। तो इतनी ज़्यादा महंगाई देश में बढ़ गई, इस वजह से क्या हुआ, सभी लोगों को बहुत दिक्कतें होने लगी। अब देश में कुछ ऐसे बड़े-बड़े आंदोलन होंगे इन्हीं सभी कारणों की वजह से। क्या हो रहा है, महंगाई बढ़ने की वजह से, तेल संकट की वजह से, खाद्यान्न की कमी की वजह से, ठीक है, और जो सरकारी नौकरियों के लोगों के भत्ते काटे हैं उनकी सैलरी में कमी की गई है उसकी वजह से अब इंदिरा गांधी के खिलाफ आंदोलन शुरू होंगे देश में। अब एक आंदोलन हुआ, जो स्टूडेंट्स थे वो कैंटीन में उनके खाने को लेकर ये मामला शुरू हुआ। उनके जो वो बच्चे पढ़ते थे अपने कॉलेज में, तो कैंटीन जो था एकदम से जो कैंटीन का खाना है वो महंगा हो गया। वो कुछ भी खरीदते वो सारी चीज़ें उन्हें महंगे मिल रही थी। देश में भ्रष्टाचार बढ़ने लगा था। तो इससे छात्रों ने बहुत परेशान होकर, इससे इन सारी चीज़ों से तंग आकर उन्होंने एक आंदोलन छेड़ दिया। और ये बात है 1974 की। 1971 से लेकर 1974 तक पहुंच चुके हैं। तो 1974 में जनवरी का महीना था और गुजरात के छात्रों ने एक आंदोलन छेड़ दिया। किसके खिलाफ छेड़ा? भारतीय सरकार यानी कि उस टाइम की इंदिरा गांधी सरकार के खिलाफ आंदोलन छेड़ दिया। अब गुजरात का जो आंदोलन है बहुत बड़े लेवल पे गया ये आंदोलन। क्यों? क्योंकि इसमें बहुत बड़े-बड़े पार्टियों के नेता शामिल हुए। गुजरात जो आंदोलन है उसको मोरारजी देसाई ने सपोर्ट किया। किसने सपोर्ट किया? मोरारजी देसाई ने। अब गुजरात आंदोलन में छात्रों ने बहुत बड़े पैमाने पर हड़तालें की, धरना किया, प्रदर्शन किया और मोरारजी देसाई जो हैं उनका सपोर्ट मिला। और ये जो आंदोलन है ये विपक्षी पार्टियों के सपोर्ट की वजह से बहुत बड़े लेवल पे गया। ठीक है, अब, अब क्या होगा, एक महीने बाद ही अगले महीने यानी कि एक महीने का गैप करना है आपको। जनवरी आई, फरवरी आया, फिर आया मार्च। मार्च के महीने में ऐसा ही आंदोलन, छात्रों का ही आंदोलन, महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार को लेकर ही आंदोलन बिहार में भी शुरू हुआ। ऐसे ही बिहार के छात्रों ने भी आंदोलन शुरू कर दिया। तो एक राज्य तो आंदोलन देख ही रहा है गुजरात, दूसरे ने और शुरू कर दिया बिहार ने। तो बिहार के छात्रों ने भी इन सभी चीज़ों की वजह से आ, सरकार से तंग आकर देश में बढ़ती हुई कीमतों को, महंगाई को देखकर एक आंदोलन छेड़ दिया। तो वो आंदोलन शुरू हुआ जनवरी में, ये हुआ था गुजरात वाला, फरवरी का गैप कर दो, मार्च में शुरू हुआ। तो जनवरी, अब दूसरा आंदोलन कब? मार्च में। मार्च 1974 में एक आंदोलन शुरू हुआ जो कि कहाँ पे हुआ? बिहार में हुआ। अब यहाँ पे भी एक राजनीतिक नेता का सपोर्ट इन्हें मिला, वो थे जयप्रकाश नारायण, जेपी नारायण। जेपी नारायण एक बड़े पुराने नेता थे, बहुत ही अच्छे नेता थे। इस टाइम पे वो राजनीति से संन्यास ले चुके थे, पर फिर भी समाज की भलाई के लिए उन्होंने इस आंदोलन को साथ दिया। पर उन्होंने एक शर्त रखी थी कि मैं इस आंदोलन में तभी शामिल होऊंगा जब इस आंदोलन को आप शांतिपूर्वक तरीके से करोगे और बहुत ही बड़े लेवल पे करोगे। ये नहीं है कि सिर्फ बिहार में सिमट के रह जाए, राष्ट्रव्यापी होना चाहिए आंदोलन, ये बिल्कुल पूरे देश में फैलना चाहिए। ये बात किसने कही? जेपी नारायण ने। तो जेपी नारायण ने कहा कि ये आंदोलन अगर शांतिप्रिय होगा और पूरे देश में फैलेगा तो ही मैं इसको ज्वाइन करूंगा। तो छात्रों ने उनकी बात मानी और जेपी नारायण के नेतृत्व में ये आंदोलन बहुत बड़े लेवल पे गया। इन्होंने दिल्ली तक रैली निकाली थी और उस टाइम पे सबसे बड़ी जो रैली है वो इन्हीं के टाइम पे निकाली गई थी। इन्होंने संसद मार्च का आह्वान किया था, यानी कि संसद में जाएंगे हम, आंदोलन करेंगे, यानी दिल्ली में हम आंदोलन करेंगे। समझे? दो आंदोलन हो चुके हैं, पहला गुजरात, दूसरा बिहार। गुजरात वाला कब हुआ है? जनवरी 1974। बिहार वाला कब हुआ है? मार्च 1974। ठीक है, दोनों डेट याद रख लो आप, एक है जनवरी 1974 की, एक है मार्च 1974 की। अब आपको पता ही है कि सरकार जो है वो सरकारी नौकरों के भी जो सैलरी है उसमें कटौती कर रही है। अब आप मेरे को ये बताओ, सरकारी नौकरी वाले भी आंदोलन करेंगे नहीं करेंगे? उन्होंने भी आंदोलन किया। देश में जो सबसे बड़ी सरकारी नौकरी की, देश क्या दुनिया में मान लो आप, इंडियन रेलवे जो है वो सबसे ज़्यादा नौकरी प्रोवाइड करती है लोगों को। तो उस टाइम पे भी इंडियन रेलवे के कर्मचारी जो हैं वो बड़े परेशान थे और उन्होंने एक आंदोलन किया, एक बहुत बड़ी हड़ताल की। रेल जो है वो सारे रेल के कामकाज उन्होंने रोक दिए 1974। अब कौन सा महीना आ गया देखो, जनवरी में गुजरात का आंदोलन, मार्च में बिहार का आंदोलन, दोनों के दोनों छात्रों के आंदोलन थे। ठीक है, अब एक महीना और छोड़ दो आप, अगला मई, तो डेट याद रखनी है आपको, ज़्यादा कंफ्यूज नहीं हो गया आप। जनवरी से शुरू करना, एक एक महीने का गैप कर देना, वही ऐसे ही आंदोलन हो जाएंगे। पहला आंदोलन जनवरी, उसके बाद फरवरी छोड़ दो, मार्च, दूसरा आंदोलन मार्च में, फिर मार्च के बाद क्या आता है अप्रैल, अप्रैल छोड़ दो और फिर आप आ जाओ मई में। ठीक है, तो पहला जनवरी में, दूसरा मार्च में, तीसरा मई में, ठीक है। तो मई 1974 में रेलवे के कर्मचारियों ने हड़ताल कर दी। किसने कर दी? रेलवे के कर्मचारियों ने। याद रखना 1974 का टाइम है ये। इंदिरा गांधी के खिलाफ सारे देश में बड़े-बड़े लेवल पे, कोई छोटे-मोटे आंदोलन नहीं है, ये बड़े लेवल के आंदोलन शुरू हो चुके हैं। छात्रों ने भी आंदोलन किया और सरकारी कर्मचारियों ने भी आंदोलन किया। अब नेता आप याद रखना, रेल हड़ताल जो है उसके नेता थे जॉर्ज फर्नांडिस। याद रख लोगे ना नाम, जैकलीन को तो जानते ही होगे, तो फर्नांडिस तो जैकलीन का याद रख लेना, ठीक है, और जॉर्ज तो याद कर ही लेना। तो तीनों आंदोलन की डेट करो याद। पहला जनवरी 1974, दूसरा मार्च 1974, तीसरा मई 1974, ठीक है। यानी कि लगभग साथ ही चल रहे हैं सारे आंदोलन। देश का बुरा हाल हो चुका है ये मान लो आप। अब जो इतने छोटे मोटे आंदोलन तो थे नहीं, ये राजनीतिक पार्टियों का सपोर्ट था इन आंदोलनों को। तो गुजरात में और बिहार में जो है दोबारा से इलेक्शन करवाने पड़े थे, इतनी बुरी सिचुएशन आ गई थी, कांग्रेस को हटाना चाहते थे लोग वहाँ पे। अब रेल वाली जो हड़ताल हुई, अब इंदिरा गांधी ऐसे तो छोड़ने वाली नहीं थी, बहुत ही कड़क लीडर थी इंदिरा गांधी, मतलब एक्शन लेना है तो लेना है, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, रेल हड़ताल वालों की बात नहीं मानी और वहाँ पे आर्मी भेज दी। वो बैठे थे पटड़ियों पे, हड़ताल कर रहे थे, रेल नहीं चलेगी, ये नहीं चलेगा। वहाँ पे उन्होंने सशस्त्र बल को भेजा था और जाते ही उन्होंने आंदोलन को ख़त्म करवा दिया था। तो रेल हड़ताल तो 20 दिन चली और फिर ख़त्म हो गई। पर जो ये गुजरात आंदोलन, बिहार आंदोलन है, ये बहुत बड़े लेवल पे चले और कांग्रेस को बहुत धक्का लगा इन आंदोलनों से। तो आप समझो पूरी सिचुएशन को कि 1971 में जो इतनी फेमस नेता थी वो ऐसी प्रॉब्लम्स का सामना क्यों कर रही है, क्योंकि देश में गरीबी बढ़ रही है, भुखमरी बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, भ्रष्टाचार बढ़ रहा है, इन्हीं सब वजह से वो इन प्रॉब्लम्स को फेस कर रही हैं। अब और क्या हुआ, अब गुजरात का आंदोलन हो गया, बिहार का आंदोलन हो गया, रेलवे की हड़ताल हो गई, तो इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं सरकार के सामने। अब सरकार ने भी क्या किया, ज़्यादा अपना कंट्रोल बनाने के लिए आ, सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं उनका भी अब टाइम था कि 1973 के आसपास ही आ, उनको चुना जाना था। तो इंदिरा गांधी ने क्या किया, जो बड़े-बड़े जज थे, ये एक रिवाज है सुप्रीम कोर्ट की कि जो सबसे बड़ा जज होता है, यानी उम्र में बड़ा, एक्सपीरियंस में बड़ा, यानी उसे बोलते हैं वरिष्ठ न्यायाधीश, सीनियर जो होता है सबसे, तो सीनियर आदमी को हमेशा जज बनाते हैं। इंदिरा गांधी ने क्या किया, जो बड़े-बड़े सीनियर थे उनको तो साइड में किया और एक दूसरे को बनाया, उनका नाम था ए एन रे। ये नाम ध्यान रख लेना, ए एन रे। क्या नाम है? ए एन रे। तीन बड़े-बड़े न्यायाधीशों को छोड़कर किसको बना दिया? ए एन रे को बना दिया।
ठीक है, तो इससे भी जनता नाराज़ होगी या नहीं होगी? क्योंकि ये लोगों ने क्या माना कि ये तो संविधान, हमारी जो न्यायपालिका है, जो जजमेंट, अ, पूरा है, जज होते हैं, उनके साथ ही ऐसी चीज़ हो रही है तो देश में बचेगा क्या? तो इस चीज़ को भी बहुत सारे लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया और जो बड़े जजों को जो पद नहीं मिला था उस बात का विरोध किया। तो यहाँ पे भी विरोध, हर जगह क्या हो रहा है, विरोध ही विरोध हो रहे हैं इंदिरा गांधी के। अब एक और समस्या आई इंदिरा गांधी के सामने। अब किसी ने अपील डाल रखी थी कि इंदिरा गांधी ने क्या करा, 1971 में जो चुनाव हुए थे ना, उसमें जो है सरकारी कर्मचारियों का यूज़ किया है। ये एक रूल होता है कि कोई भी नेता हो वो सरकारी पैसे का, सरकारी कर्मचारियों का अपने प्रचार के लिए यूज़ नहीं कर सकता। अपनी खुद की गाड़ियों में जाओ भाई जहाँ जाना है, ये नहीं सरकार के लेके चल दिए। पर ऐसा होता नहीं, आपने देखा होगा ऐसे ही घूमते हैं लाल बत्ती की गाड़ियों में बैठ के, ठीक है, पर वो फंसने की बात है, वो फंस गई थी उस टाइम पे। 1971 में ये आरोप लगा, इकहत्तर के जो चुनाव हुए हैं उनमें इंदिरा गांधी जो है उन्होंने धांधली करी है। धांधली नहीं बोलेंगे मेनली इसको, ये मानेंगे कि उन्होंने सरकारी चीज़ों का यूज़ करा है, ये आरोप लगा मेनली। तो 1975 में फैसला आया, जून आ गया, अब जून का महीना आ गया, ठीक है, जनवरी में आंदोलन, मार्च में आंदोलन, मई में आंदोलन, ठीक है, उसके बाद अब ये महीना आ गया जून का, मई के बाद कौन सा महीना, जून। जून में एक और चीज़ हो गई है जो मैं आपको बता रहा हूँ, इलाहाबाद कोर्ट ने फैसला सुना दिया कि जो इंदिरा गांधी है उसने हाँ 1971 में जो है सरकारी चीज़ों का यूज़ करा था, इसीलिए उनका जो निर्वाचन है यानी जो वो नेता बनी है, सांसद बनी है, वो चीज़ें मैं खारिज करता हूँ, यानी कि उनको सांसद से हटाता हूँ। तो वो झटका। अब इंदिरा गांधी और ज़बरदस्त है, वो किसी ने नहीं सोचा था ऐसा काम कर देंगी। उन्होंने जो किया वो कोई भी नहीं सोच रहा था कि ऐसा भी हो सकता है भारत में। 1975 में जैसे ही इलाहाबाद कोर्ट का फैसला आया कि इंदिरा गांधी सांसद नहीं है, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अपील की। 24 तारीख को सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था कि थोड़ा टाइम है कि, अ, ये इलेक्शन वगैरह नहीं होते तब तक इंदिरा गांधी सांसद बनी रहेंगी। इंदिरा गांधी ने क्या किया, जिस दिन सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था कि ये सांसद बनी रहेंगी, उसी दिन रात को फटाफट राष्ट्रपति से बात की। राष्ट्रपति तो उनके फेवर में ही थे, किसी से नहीं पूछा कि इमरजेंसी लगानी है नहीं लगानी, बिल पास करवाना है, कुछ नहीं। रातों रात 24 तारीख को, ठीक है, इमरजेंसी पर साइन करवा लिए किसके, राष्ट्रपति फ़खरुद्दीन अली अहमद के। उस टाइम पे हमारे राष्ट्रपति थे फ़खरुद्दीन अली अहमद। ये बात है, डेट नोट कर लो अब आप, 25 जून 1975। क्या डेट है? 25 जून 1975। तो इंदिरा गांधी ने क्या किया, इमरजेंसी की घोषणा कर दी। रातों रात सारे समाचार पत्रों की लाइट काट दी, यानी कोई उनके बारे में छाप ना सके। सारा कंट्रोल अपने हाथों में ले लिया, ठीक है, और सारे देश में क्या लागू कर दी, इमरजेंसी। तो इमरजेंसी लागू हुई और देश पूरा देखता रह गया कि हुआ क्या। जितने भी हड़ताल पे बैठे थे उनको उठाया सबसे पहले तो, आ जाओ भाई, ठीक है। जितने भी आंदोलन चल रहे थे देश में, चाहे छात्र हो चाहे कोई हो, सबको पकड़ पकड़ के जेल में डाल दिया, ठीक। उस टाइम पे इतने अत्याचार हुए लोगों के ऊपर कि जो सबसे फेमस नेता थी उस टाइम की सत्तर के दशक की, आप देखेंगे कि पहली बार वो हारेगी, पहली बार कांग्रेस हारेगी उन सभी चीज़ों की वजह से। तो अभी आप यहीं पे रहो उन्नीस सौ पचहत्तर तक। आगे क्या हुआ हम अभी पढ़ने वाले हैं। आप सबसे पहले अब उन्नीस सौ पचहत्तर में देखो क्या हुआ है। उन्नीस सौ पचहत्तर में पच्चीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को क्या हो चुका है, आपातकाल लग चुका है। अब आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, क्या क्वेश्चन पूछेंगे कि मेरे को ये बताओ भाई कि आपातकाल जो लगा वो क्यों लगा, उसके कारण क्या थे। तो आप यहाँ पे एक बात समझ लो, आपकी पूरी पॉलिटिकल में या किसी भी सब्जेक्ट में कभी भी कोई क्वेश्चन आए कि इस चीज़ के कारण बताओ और परिणाम बताओ, यानी कि इसके कॉजेज बताओ और इसके कॉन्सिक्वेंसेस बताओ। तो कारण और परिणाम की जब भी बात हो तो कारण वो चीज़ होती है हमेशा जो पहले हुई हो, यानी कि 25 जून उन्नीस सौ पचहत्तर को आपातकाल लगा, इससे पहले जो भी घटनाएं घटी वो सारे क्या हैं, इसके कारण हैं, और इसके बाद जो हम पढ़ेंगे अभी वो इसके परिणाम हैं। ऐसे ही तो होता है। देखो, अगर आप अब अपने एग्जाम्स में टॉप करते हो तो उसका कारण क्या था, आप इस चैनल से पढ़े थे, आप Rohit Sir से पढ़े थे, ठीक है, और आपने मेहनत भी करी थी, तभी तो आपने टॉप किया। तो ये क्या बना आपका कारण, ठीक है। और टॉप करने के बाद क्या होगा, आपको अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिलेगा, ठीक है, आप आगे अच्छे से पढ़ाई कर पाएंगे, वो है उसके परिणाम। तो टॉप करना एक चीज़ है, उससे पहले जो कुछ हुआ वो क्या हो गया, एक कारण। आपने मेहनत करी, आपने चैनल देखा, आपने पढ़ा यहाँ से, ठीक है, वो कारण है सारे के सारे। और टॉप करने के बाद क्या हुआ, आपका कॉलेज में एडमिशन हुआ, आप अच्छे से और पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। ये क्या है, कारण और परिणाम। जब भी आपसे पूछने कारण क्या है, परिणाम क्या है, तो जो भी उस चीज़ से पहले हुआ वो सारे कारण होते हैं, और जो भी उसके बाद में आएगा वो क्या है, परिणाम। जैसे शीत युद्ध था पहला चैप्टर, तो शीत युद्ध में क्या था, शीत युद्ध शुरू होने से पहले जो भी चीज़ हुई थी आपस में उनकी लड़ाई वगैरह, वो सारे कारण, और शीत युद्ध शुरू होने के बाद जो भी घटना हुई थी वो उसके परिणाम। तो कभी भी कॉजेज में और कॉन्सिक्वेंसेज में, कारण में और परिणाम में कंफ्यूज मत होना। जो भी उससे पहले हुआ वो रीज़न, वही तो होते हैं रीज़न, तभी तो वो चीज़ हुई है ना। तो अब देखो, अब हमने क्या क्या पढ़ा है। महंगाई बढ़ी, तीस परसेंट तक बढ़ गई थी उन्नीस सौ चौहत्तर तक आते आते। सारे देश में बेरोजगारी, भ्रष्टाचारी, भुखमरी बढ़ गई थी, ठीक है। सरकारी लोगों का जो है वो पैसे में कटौती की जा रही थी। उसके अलावा सबसे बड़ी बड़ी पॉइंट हेडिंग डाल के लिखने अब आपको ये गुजरात का आंदोलन हुआ था, सारी बातें लिख दोगे जो मैंने बताई थी अभी। उसके बाद आप बिहार आंदोलन बताओगे, फिर आप रेलवे की हड़ताल बताओगे, फिर आप बताओगे इलाहाबाद कोर्ट का फैसला, ठीक है, जो इंदिरा गांधी का निर्वाचन अवैध घोषित कर दिया, ये सारी चीज़ हुई है अब तक। तो इन्हीं वजह से तो उन्होंने इमरजेंसी लगाई, तो यही तो कारण हो गए। क्यों याद करेंगे हम, क्यों रटेंगे हम गाइडों में से, हमें समझ में आ गया अच्छे से। तो हमें सिर्फ समझना है, अगर हमने समझ लिया और हेडिंग याद कर ली, सिर्फ हेडिंग तो आप याद करना, वरना आप बड़ी बकवास सी हेडिंग बना के आओगे, पता है मेरे को ये बात। अच्छे से हेडिंग याद करना, इनको अपनी कॉपी में लिखना और इन्हीं हेडिंग को अच्छे से फिर एक्सप्लेन करना, तो आपको फिर पूरे के पूरे मार्क्स मिल लेंगे, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें, हम आपको अच्छे से पढ़ाते रहेंगे। पर आपका भी एक काम है, अगर वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो शेयर ज़रूर करना, अपने दोस्तों को इन वीडियोस को ज़रूर भेजना, ठीक है। लाइक भी करना और कमेंट भी करना, ठीक है, और सभी तक इन वीडियोस को पहुंचा देना। तो अब तक बात थी कारणों की, तो क्या-क्या कारण रहे आप सारी वो बातें बता देना। गरीबी बढ़ना, भुखमरी बढ़ना, बेरोजगारी बढ़ना, उसके अलावा तेल संकट का आना, उसके अलावा आप बताओगे कि सरकारी नौकरों की जो भत्ते हैं उनमें कमी करना, गुजरात की हड़ताल, बिहार की हड़ताल, उसके बाद आप बताओगे रेलवे की हड़ताल, फिर ये सारे पॉइंट्स हैं, यही बताने आपको। उसके बाद आप बताओगे इलाहाबाद कोर्ट का फैसला आना, ठीक, यही सारे कारण हैं जिनकी वजह से इंदिरा गांधी ने क्या लगाया, इमरजेंसी। और उन्होंने एक बात कही कि देश में अंदरूनी गड़बड़ी का मामला है ये। क्या है ये? देश में अभी अभी क्या हो सकती है, गड़बड़ी हो सकती है, यानी कि लोग जो हैं वो हिंसक आंदोलन कर सकते हैं, हथियार उठा सकते हैं, सरकार के खिलाफ कुछ भी कर सकते हैं। तो अंदरूनी गड़बड़ी फैल चुकी है, इसीलिए मैं क्या लगा रही हूँ, इमरजेंसी। रातों रात उन्होंने फखरुद्दीन से क्या करवा लिए, साइन करवा लिए, बिना किसी से पूछे इमरजेंसी लगा ली और सबके अधिकार उन्होंने छीन लिए। यहाँ तक हो गए कारण, 75 तक पता चल गया। अब इमरजेंसी लगते ही जो कुछ भी होगा वो सारे क्या हैं, वो परिणाम है, ठीक है। तो अब हम आगे की स्टोरी देखेंगे कि इमरजेंसी लगने के बाद क्या हुआ। सबसे पहले क्या हुआ, हड़ताल रोकनी थी सबसे पहले तो। तो क्या करा, जितने भी नेता थे सबको पकड़ा और जेलों में ठूस दिया। अच्छा किया था ये? नहीं किया। अच्छा बुरा नहीं देखना हमें, जो हुआ वो बताएंगे हम पहले सीधा, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करा, सभी नेताओं को जो भी हड़ताल पर थे या विपक्ष में थे उन सबको उठाया गया और जेलों में डाल दिया गया। पूरे देश में कोई भी हड़ताल नहीं कर सकता, धरने नहीं कर सकता, प्रदर्शन नहीं कर सकता, ये कानून लाया गया, ठीक है। तो हड़तालों पर रोक लगा दी, विपक्षी नेताओं को जेलों में डाल दिया गया। तीसरी चीज़ हुई, मौलिक अधिकारों को छीना गया। कोई भी आदमी कोर्ट में सुनवाई नहीं कर सकता था उस टाइम पे, यही होती है इमरजेंसी। तो मौलिक अधिकारों को छीना गया, जो भी आदमी गिरफ्तार किए गए थे वो किसी कोर्ट के सामने नहीं पेश हुए। उसके बाद चौथा पॉइंट है, मीसा कानून का दुरुपयोग हुआ। मीसा कानून होता है जब आपको कोई उठाता है, मान लो पुलिस वालों ने आपको अरेस्ट किया, तो नज़रबंद करने के भी रूल होते हैं, आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना पड़ता है। तो ये चीज़ उस टाइम पे नहीं थी, कोई कोर्ट नहीं था, कोई फैसला नहीं था, सीधा उठाते थे जिसको मन करा और जेल में डाल दिया, ठीक है। तो जो जो भी धरने प्रदर्शन हड़तालों में थे आदमी, उन सबको उठा उठा के जेलों में डाल दिया। तो मीसा कानून जो है उसका दुरुपयोग हुआ, यानी उसका गलत यूज़ हुआ। उसके बाद जो है एक और सबसे बड़ी चीज़ ये हुई, जो इंदिरा गांधी के बेटे थे, छोटे बेटे संजय गांधी, वो कोई पॉलिटिशियन तो थे नहीं, उन्होंने भी राजनीति में इंटरफेयर किया और सबसे बड़ी विवाद वाली चीज़ उन्होंने ही करी। उन्होंने सोचा था कि मैं अब दिल्ली को बहुत सुंदर बना दूंगा। उन्होंने जो लाल किले के आसपास जामा मस्जिद वाला एरिया है, इस वाले एरिया के आसपास से क्या किया, तो ज़्यादा मुस्लिम आबादी थी उनको वहाँ से हटाकर और दूसरी जगह झुग्गियों में बसाया। वहाँ पे भी झुग्गियाँ थी, उन इलीगल जो झुग्गियाँ थी उनको हटाकर वो कहीं और बसाना चाहते थे। वो ये करना चाहते थे कि इस एरिया को मैं बहुत सुंदर बनाऊंगा। प्लान तो ठीक था, पर उसका गलत तरीके से एग्जीक्यूशन हुआ, यानी कि उसको गलत तरीके से लागू किया गया, ठीक है। ज़बरदस्ती लोगों को उठा उठा कर उनके घरों से कहीं और यमुना नदी के पास भेज दिया दिल्ली में, वहाँ वाला एरिया दिया गया उनको। तो बहुत बुरे तरीके से लोगों को वहाँ से भगाया गया, तो इससे लोग बहुत नाराज़ हुए। पहली बात तो ऐसे भगाया गया, इस बात से नाराज़। दूसरी बात, संजय गांधी है कौन भाई, कौन है तू, नेता है, प्रधानमंत्री क्या है हमारा, कुछ नहीं है, बस प्रधानमंत्री की लड़का है, इसी हवा में था वो। भाई मैं तो भाई प्रधानमंत्री का लड़का, यहाँ तो एमएलए के लड़के नहीं मानते, पता है भारत आपको, ठीक है। तो यही हुआ उस टाइम पे, जो संजय गांधी थे उन्होंने इंटरफेयर किया पॉलिटिक्स में, और पहला काम उन्होंने ये किया कि जो यहाँ से झुग्गियों को हटाया, उससे जो है बहुत लोग नाराज़ हुए, ठीक। उसके अब कंट्रोल तो था नहीं कोई इमरजेंसी में, तो यही चीज़ें हो रही थी उस टाइम पे। दूसरा उन्होंने कानून लगाया था, वो था नसबंदी का कानून, यानी कि वो जनसंख्या को कंट्रोल करना चाहते थे। काम दोनों अच्छे थे, गलत नहीं थे, पर इनका जो तरीका था वो गलत हो गया और बहुत बुरे तरीके से इनका एग्जीक्यूशन हुआ। तो भ्रष्टाचार की वजह से, लोगों की वजह से बहुत बुरे तरीके से, नसबंदी का मतलब होता है कि पॉपुलेशन को कंट्रोल करना, ठीक है। तो लोगों की नसबंदियाँ की गई, ठीक है, ऑपरेशन किए गए उनके, ताकि और बच्चे पैदा ना हो। तो ये बात जो है बहुत बुरे तरीके से लागू हुई। जो भी नसबंदी करवाता था उसको इनाम दिया जाता था उस टाइम पे, ठीक है। इनाम के चक्कर में पता नहीं किस किस की किस किस ने नसबंदी करवा दी, जिनके बच्चे भी नहीं थे ना उनकी भी नसबंदी करवा दी, इतना बुरा हाल मच गया था दिल्ली में, ठीक है। तो नसबंदी कार्यक्रम पूरे तरीके से आपातकाल में फेल रहा, इस वजह से भी क्या हुआ, लोग नाराज़ हुए। तो आपातकाल की ज़्यादतियाँ हैं ये, जो जो गलत चीज़ हुई आपातकाल में, तो यही तो परिणाम है सारे। क्या क्या हुआ है आपातकाल के बाद, क्या क्या हुआ देखो, गिरफ्तारियाँ हुई लोगों की, मीसा कानून का दुरुपयोग हुआ, मौलिक अधिकारों का हनन हुआ, बिना बताए किसी को भी उठा लिया गया, संजय गांधी ने बेमतलब इंटरफेयर किया, सरकारी लोगों के बोनस वगैरह सब बंद कर दिए गए। उसके अलावा न्यायालय में जाने का जो अधिकार था वो भी छीन लिया गया। और एक और सबसे बड़ी चीज़ की गई, वो थी बयालीसवां संविधान संशोधन। क्या है? बयालीसवां संविधान संशोधन। तो बयालीसवां संविधान संशोधन जो है, इसमें सरकार ने क्या किया, बहुत सारे रूल बदल दिए अपने अकॉर्डिंग संविधान में, बहुत सारे चेंजेस कर दिए। तो इतने बड़े लेवल पे चेंजेस आज तक नहीं हुए थे भारतीय संविधान में। संशोधन का मतलब होता है चेंज करना, इंग्लिश वाले बच्चों के लिए अमेंडमेंट वर्ड आता है यहाँ पे। तो संशोधन का मतलब है अमेंडमेंट, यानी कि उसमें फेरबदल करना। जब भी हम अपने संविधान में कुछ चेंज करते हैं तो उसे बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, संवैधानिक संशोधन। ठीक है, तो संविधान में क्या हुआ, संशोधन हुआ। तो ये सारी चीज़ें हुई आपातकाल के दौरान, लोगों के साथ बहुत बुरा हुआ उस टाइम पे। तो आपातकाल के टाइम पे जितने भी गलत अत्याचार हुए वो सारे आपको अच्छे से याद रखने हैं, पॉइंट वाइज याद रखने हैं, क्योंकि आपसे दो तीन तरीके से यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। पहला तरीका तो ये होगा पूछने का, डायरेक्ट पूछेंगे कि आपातकाल के परिणाम बताओ, तो आप क्या बताओगे, यही सारी बातें बताओगे कि ये ये हुआ भाई उस टाइम पे। ठीक है, उसके बाद अगर आपसे पूछ लेते हैं कि 1977 में कांग्रेस की हार के क्या कारण थे, क्यों हारी कांग्रेस पार्टी 1977 में, तो आप अभी पढ़ रहे हो आपातकाल, 1975 में आपातकाल लग गया, ये चलेगा 1977 तक, 18 महीने लगभग आपातकाल लागू रहा था। तो अब लोगों को याद नहीं रहेंगी वो बातें तो जो उनके साथ बीती है। तो जितने भी नेता इस टाइम पे गिरफ्तार हुए थे वो सारे इस टाइम पे हीरो बनकर उभरे थे। ठीक है, और नई नई पार्टियां बनी थी, जैसे कि बीजेपी का नाम भी आपने सुना है, वो इसी टाइम पे अस्तित्व में आई थी मेनली, और वो फेमस हुई थी इस टाइम पे वो पार्टी। तो 1977 में पहुंच चुके हैं अब हम। तो 1977 से पहले जो कुछ भी हुआ, 1975 से लेकर 77 के बीच में जो कुछ हुआ, वो सारे इमरजेंसी के परिणाम हैं। जो भी गलत चीज़ हुई या जो भी ढंग का हुआ, जो भी आपको कुछ अच्छा लगे इसमें, वो सारी बातें आपको लिख देनी है जो जो मैंने आपको भी बताई है। ठीक है, तो अगर आपसे पूछते हैं परिणाम क्या है, तो यही सारे पॉइंट लिख देना। अगर आपसे पूछे 1977 में कांग्रेस की हार के कारण क्या है, तो भी यही पर, ये, ये लिख दोगे आप परिणाम। इनमें सारी गलत बातें लिख देना, वही तो है हार के कारण। तो क्वेश्चन रटने नहीं होते, क्वेश्चन हमें समझने होते हैं, सिर्फ हमें हेडिंग्स याद करनी होती है ताकि हम अपने क्वेश्चन को अच्छा बना सकें, इंप्रेसिव बना सकें। ठीक है, तो 1977 में आते आते क्या हो गया, अब आपातकाल जो है वो ख़त्म हो गया। अब इंदिरा गांधी को अब भी उम्मीद थी कि वो जीत सकती हैं शायद 77 के चुनावों में, पर ऐसा नहीं हुआ। 1977 के चुनाव हुए और 77 के चुनाव में पहली बार ऐसा हुआ कि कांग्रेस पार्टी की सरकार नहीं आई। उन्नीस से लेकर 1977 तक आज तक ऐसा नहीं हुआ था कि कांग्रेस की सरकार ना आए, पर 1977 में ऐसा हुआ कि केंद्र में जनता पार्टी की सरकार बनी और मोरारजी देसाई उसके प्रधानमंत्री बने। कौन बने हैं? मोरारजी देसाई। तो आपातकाल के टाइम पे जो भी जातियाँ हुई वो सभी लोगों को याद थी, इसीलिए लोगों ने इंदिरा गांधी को सपोर्ट नहीं किया और कांग्रेस के वो खिलाफ हो गए। और जितने भी विपक्षी नेता थे जो भी आपातकाल में गिरफ्तार हुए थे वो सारे हीरो बनकर उभरे और बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने इलेक्शन में जीत हासिल की। पर अब समस्या थी 77 वाली जो सरकार बनी इसमें। 1970 में मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री तो बन गए, पर इनकी जो सरकार थी वो गठबंधन की सरकार थी, क्योंकि इतनी बड़ी पार्टियां तो थी नहीं है कि अकेली पूरे देश में बहुमत ले आए। अलग अलग एरिया से अलग अलग पार्टियों का बहुमत इन पार्टियों को मिला था और तब ये अपनी सरकार बना पाई थी। तो मोरारजी देसाई की सरकार इतने बुरे तरीके से असफल रही कि लगभग 18 महीने के अंदर उन्हें इस्तीफा देना पड़ा था। इतने तंग आ गए थे वो, और भी उम्मीदवार थे प्रधानमंत्री पद के, वो दिन रात में कुछ भी योजना बनाए उसमें दिक्कत, कुछ भी काम करे उसमें दिक्कत, उंगली करते ही रहते थे। तो मोरारजी देसाई बोले लो भाई तुम ही कर लो, मैं जा रहा हूँ यहाँ से। 18 महीने में उन्होंने क्या करा, सरकार को छोड़ दिया, इस्तीफा दे दिया। तो तीन उम्मीदवार थे 77 में, पहले तो मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह और जगजीवन राम, ये तीनों ही प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार थे। पर फिर भी उन्होंने किसको चुना था, मोरारजी देसाई को चुना गया था। पर अब इनके भी मन में थी कि हाँ हम ही हम ही बने प्रधानमंत्री, तो ऐसे ही आपस में दिक्कत चलती रही चलती रही और ये सरकार बिखर गई। सिर्फ 3 साल तक भी ढंग से नहीं चल पाए थे। 18 महीने में तो मोरारजी देसाई ने इस्तीफा दिया, फिर बने चौधरी चरण सिंह, 4 महीने वो रहे, तो बिल्कुल कुछ नहीं चली ये सरकार, ख़त्म। 77 वाली सरकार बिल्कुल ख़त्म। अब भारत के लोग फिर बेचारे, अरे इंदिरा ही बढ़िया थी, ये तो और भी बेकार निकले, कुछ कर ही नहीं पाए, ठीक है, सरकार चल ही नहीं पाई इनकी। तो तो उन्होंने क्या किया, 1980 में भारत में फिर से इलेक्शन हुए। 1980 के जो इलेक्शन थे उसमें फिर कौन जीती, इंदिरा गांधी जीती, ठीक है। एक ही नारा दिया गया, इंदिरा बुलाओ देश बचाओ। क्या नारा दिया गया, इंदिरा बुलाओ और देश बचाओ, ठीक है। तो इंदिरा बुलाओ और देश बचाओ का नारा 1980 के चुनाव में दिया गया और इन चुनाव में कांग्रेस दोबारा से जीतकर सामने आई। तो एक बात अब यहाँ पे हमें पता चल गई कि 77 में बेशक कांग्रेस पार्टी हारी है, पर उसका जो वर्चस्व था देश में, उसकी जो इमेज थी अब तक, आज तक लोग मानते थे जिस पार्टी को, आखिर में लोगों को फिर 1980 में उसी पार्टी का हाथ पकड़ना पड़ा और इंदिरा गांधी को अपना नेता चुनना पड़ा, ठीक है। तो अब जो कांग्रेस प्रणाली है वो अब भी समाप्त नहीं हुई। 1980 के इलेक्शन में हमें ये बात पता चल गई। 77 में हमें ये लगा था कि कांग्रेस प्रणाली जो है वो खत्म हो गई, यानी कि कांग्रेस का जो दबदबा था वो खत्म हो गया। पर 1980 में इंदिरा गांधी ने जो वापसी की, दोबारा से जो इलेक्शन में उन्होंने सीट जीती, उससे ये बात साबित हो गई कि अभी कांग्रेस का टाइम गया नहीं है, अभी कांग्रेस का वर्चस्व बना हुआ है। कांग्रेस जो है वो अभी प्रणाली में है, अभी पावर में है, अभी है उसका दम, अभी है उसका सिस्टम, ठीक है। तो 1980 तक आते आते कांग्रेस अपने वर्चस्व में थी। इंदिरा गांधी ने उसका खोया हुआ वर्चस्व उसे दोबारा दिलवाया, ठीक है। तो अब है, अ, 1980 का टाइम। अब 80 से लेकर 1984 तक कौन प्रधानमंत्री रहेंगी भारत में? इंदिरा गांधी ही रहेंगी। और इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री तो रही हैं, पर 1984 में आकर एक बहुत बड़ी दिक्कत हुई, इंदिरा गांधी को मार दिया गया। इनके ही बॉडीगार्ड्स थे दो, सतवंत सिंह और बेअंत सिंह, ठीक है। उन दोनों ने मिलकर इंदिरा गांधी को गोलियों से भून दिया था, ठीक है। तो 1984 में इंदिरा गांधी की डेथ हुई। इस चैप्टर में हमें उन्नीस सौ चौरासी तक ही पढ़ना है। इसके बाद जो आगे की स्टोरी दे रखी है वो अगले चैप्टर्स में दे रखी है। तो अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बातें रह गई हमारे इस चैप्टर में पहले ही। तो जैसे हमें पता चला कि इमरजेंसी जो है वो 1975 में लगी थी और 77 में जो इलेक्शन हुए थे उसमें कौन सी सरकार बनी थी? जनता पार्टी की सरकार। अब जनता पार्टी की सरकार बनते ही उन्होंने सबसे पहले उन आपातकाल वाली चीज़ों पर ही क्या बिठाई, एक कमेटी बिठाई। तो ये हमें एक आयोग है, ये याद रखना है, जे सी शाह आयोग। क्या आयोग का नाम? जे सी शाह आयोग। इसे हम बोल सकते हैं शाह जांच आयोग। शाह तो उस आदमी का नाम जे सी शाह, ठीक है, और जांच आयोग यानी उसको जांच करनी है, आयोग मतलब कमीशन, ठीक है। किस चीज़ की जांच करनी थी शाह आयोग को? उसको जांच करनी थी आपातकाल के टाइम पे हुई बुराइयों की या गलत चीज़ों की। तो जो हमने क-, परिणामों में गलत चीज़ पढ़ी थी वो सारी शाह जांच आयोग ने बताया कि इतने सारे लोगों को उठाया गया, मीसा कानून का दुरुपयोग हुआ, संजय गांधी ने इलीगल तरीके से बहुत सारी चीज़ें करी, उन सारी चीज़ों की उन्होंने लिस्ट बनाई और जनता के सामने पेश किया। इंदिरा गांधी को भी बुलाया गया है फिर कोर्ट में, ठीक, पर हमें पता ही है फिर उनकी सरकार ज़्यादा चल ही नहीं पाई और 1980 में इंदिरा गांधी दोबारा पावर में आई। तो अगर आपसे 2 नंबर में पूछते हैं कि शाह जांच आयोग क्या है तो आप क्या बताओगे? आपातकाल के दौरान की गई जो जातियां हैं उनकी जांच करने के लिए जो आयोग बनाया था उसको कहते हैं शाह जांच आयोग। इसके अध्यक्ष कौन थे? जे सी शाह। और किसके टाइम पे बना था ये? मोरारजी देसाई वाली सरकार के टाइम पे बना था। तो स्टोरी की तरह बिल्कुल समझते जाओ, समझ में आया ना सारा? आया है तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर लो चैनल को, अपने दोस्तों को शेयर कर दो, ठीक है। बार बार मत बुलवाया करो, कर दिया करो कहते ही।
अगर अच्छी लग रही है तो ही करना, कोई वो नहीं है, अच्छी लगे तो ज़रूर शेयर करो, ठीक है, क्योंकि हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, आपका प्यार ही है हमारे लिए। तो अगर आप लाइक करोगे, शेयर करोगे, कमेंट करोगे तो हमें पता चलेगा कि हमने अच्छी वीडियोस बना। अब कुछ और टॉपिक्स हैं हमारे इस चैप्टर में। देखो ये सोचने वाले टॉपिक है, अब हमें पता है सारी बातें, चैप्टर हमने पढ़ लिया पूरा, सारा कंटेंट हमारे पास है, अब सारी बातें हमें पता है, अब सिर्फ सोचना है कि ये चीज़ क्या सही थी या गलत थी। अब आप देखो, आपसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि जो आपातकाल है उसके बारे में ये बताओ कि क्या वो ज़रूरी था? जो इंदिरा गांधी ने रीज़न बताए, क्या वो रीज़न सही थे आपातकाल लगाने के लिए? इंदिरा गांधी ने कहा था कि आंतरिक गड़बड़ी है, देश में आंदोलन हो सकता है, अब मारकाट हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। पर आप एक बात को ध्यान रखो, बिल्कुल भी इमरजेंसी की ज़रूरत नहीं थी। इमरजेंसी बहुत बड़ी चीज़ थी उस टाइम के लिए। जो गुजरात का आंदोलन था वो भी शांतिपूर्वक था, जो बिहार का आंदोलन था, जेपी नारायण की शर्त थी कि वो आंदोलन भी क्या होगा, शांतिप्रिय, तो वो भी शांतिप्रिय था। रेलवे की हड़ताल भी शांतिप्रिय थी, बेशक उन्होंने काम वगैरह बंद किए थे, हड़ताल का मतलब तो यही होता है काम वगैरह बंद कर देंगे, तो हड़ताल थी वो भी शांतिप्रिय थी। तो देश में इतनी बड़ी भी वो नहीं था कि लोग बंदूक ले लेके मारने के लिए घूम रहे थे सबको, ऐसा कुछ नहीं था, शांतिपूर्वक तरीके से आंदोलन हो रहे थे। पर सबसे बड़ी चीज़ तो क्या थी, इंदिरा गांधी की सीट जाना था, ठीक है। जो इलाहाबाद कोर्ट का फैसला आया उसके बाद इंदिरा गांधी को लग रहा था कि अब तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, और उन्होंने क्या कर दिया, इमरजेंसी को लागू कर दिया। तो क्या आपातकाल ज़रूरी था? जी नहीं, बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं था हमारे हिसाब से तो, ठीक है। और इससे कुछ सबक भी लेंगे हम और अपने संविधान में हम चेंज भी करेंगे इन चीज़ों को, जो उस टाइम पे इंदिरा गांधी ने यूज़ करके एकदम से इमरजेंसी लगा दी, उन चीज़ों को बाद में बदला गया, ठीक है। तो क्या आपातकाल ज़रूरी था? जी नहीं, आपातकाल ज़रूरी नहीं था। क्यों ज़रूरी नहीं था ये बता सकते हो आप? क्योंकि जितने भी आंदोलन चल रहे थे वो शांतिपूर्वक तरीके से चल रहे थे, तो कोई ज़रूरत नहीं थी, कोई सशस्त्र विद्रोह नहीं हो रहा था देश में, हथियारों से एक दूसरे की मारकाट नहीं थी, अफगानिस्तान नहीं था कि तालिबान आ गया था कि घुस गया था और सब कुछ कब्जा कर लिया था, ऐसा नहीं था बिल्कुल। जो भी हमने मतलब आपातकाल के दौरान घटना हुई उसके बाद सभी लोगों ने जो सीखा उसको बोलेंगे हम आपातकाल के सबक, यानी आपातकाल के बाद हमने क्या चीज़ें सीखी। आपातकाल के सबकों में हमने सबसे पहला सबक सीखा अपने लोकतंत्र के बारे में। जो हमारा भारत है उसका जो लोकतंत्र है वो कमज़ोर भी है और ताकतवर भी। कमज़ोर कैसे? इंदिरा गांधी ने जो इमरजेंसी लगाई वो ये बात साबित करती कि भारत का लोकतंत्र कमज़ोर है, पर हमें ये पता है कि वो सिर्फ 18 महीने तक रहा। जनता ने दोबारा से सरकार को बदल दिया और ये है उसकी ताकत, ठीक है। और वही लोग नेता बने जो कि इमरजेंसी में उठाए गए थे, हड़तालों में पकड़े गए थे, जिनके साथ गलत हुआ था। तो चाहे कितना ही बड़ा नेता हो, प्रधानमंत्री हो, कोई हो, जनता उसे उखाड़ कर फेंक देती है अगर वो कुछ गलत करे तो। तो ये लोकतंत्र की ताकत हमें दिखी। तो पहला सबक क्या था? थोड़ी सी कमजोरी दिखी हमें कि इंदिरा गांधी ने बिना ज़्यादा बड़ी वजह के आपातकाल लगा दिया।
दूसरी हमें ताकत दिखी, क्या ताकत दिखी कि उसकी सरकार का तख्ता पलट कर दिया गया, सरकार को बदल दिया गया, ठीक है। दूसरा सबक हमने सीखा कि मौलिक अधिकार जो हैं वो नहीं छीने जाने चाहिए। तो संविधान में हमने संशोधन किया और जो हमारे मौलिक अधिकार थे वो जो हैं वो नहीं छीने जाते अब हमसे। अगर आपातकाल भी लगता है तो जो चीज़ें उस टाइम पे हुई थी कि कोर्ट में नहीं जा सकते, वो नहीं कर सकते, वो चीज़ें अब नहीं होती। तो दूसरा सबक हमने ये सीखा और संविधान में बदलाव किया कि आपातकाल के टाइम पे भी मौलिक अधिकार हमसे नहीं छीने जा सकते। और अगला जो सबक हमने सीखा वो था जितने भी अधिकार हैं लोगों के उनको ज़्यादा महत्व दिया गया, यानी कि सुरक्षा की गारंटी ज़्यादा बढ़ाई गई। और एक और सबक हमने आपातकाल से लिया, वो ये था कि जो इमरजेंसी लगती है वो सिर्फ और सिर्फ सशस्त्र विद्रोह में लगेगी। इंदिरा गांधी ने तो ऐसे ही लगा दी, उसके बाद चेंज किया गया और ये किया गया संविधान में, अगर देश में हड़ताल होती है तो इमरजेंसी नहीं लग सकती, अगर गन उठा ली लोगों ने, ठीक है, तो इमरजेंसी लग सकती है, ठीक है। अगर तालिबान की तरह आ गए, बंदूक ले लेके मार रहे हैं, प्रधानमंत्री को मार देंगे, लोगों को भी मार रहे हैं, कब्जा करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, सशस्त्र विद्रोह जब भी होगा तो उसे आंतरिक गड़बड़ी का नाम दे सकते हैं। ऐसे छोटे मोटे आंदोलनों को आप आंतरिक गड़बड़ी का नाम नहीं दे सकते। ये सबक सीखे हमने और हमने बहुत सारे चेंजेस किए भारत के संविधान में। तो ये थे आपातकाल के सबक। तो ये था हमारा कंप्लीट चैप्टर। हमने सारी बातें अच्छे से पढ़ ली है। आपसे कारण पूछे आप तब भी बता दोगे, परिणाम पूछे आप वो भी बता दोगे, 77 के चुनाव में हार क्यों मिली आप ये भी बता दोगे, 77 में किसकी सरकार आई आप ये भी बता दोगे। बता दोगे ना, पढ़ाने का फ़ायदा है ना कुछ। तो आप क्या करो, सारे नोट्स बना लो साथ साथ और अच्छे से पढ़ते रहो, आप सारे आंसर कर दोगे, चाहे शॉर्ट क्वेश्चन हो चाहे लॉन्ग क्वेश्चन हो। तो अगर आपको वीडियोज़ अच्छी लगी हैं तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हिस्ट्री, पॉलिटिकल ज्योग्राफी, ह्यूमैनिटीज से कोई भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों तक इस चैनल को शेयर कर दें, क्योंकि मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाता रहूँगा, ठीक है। और आप मेरे साथ ऐसे ही जुड़े रहें, ठीक है, और अपना प्यार बनाए रखें।